हेलो दोस्तों, अगर आप लोग डेडिकेटेड फ्राइटेड कॉरिडोर में सिलेक्शन लेना चाहते हो तो गाइज़ आपने यूट्यूब की सबसे शानदार और जानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। आज की वीडियो में आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर है। एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहेगी, रिजल्ट कब आएगा, ठीक है दोस्तों, यूट्यूब के सबसे ज़्यादा बेस्ट वीडियो है, ठीक है। वीडियो को ध्यान से देखेंगे। आज की वीडियो में मैं आपको एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताऊंगा JUNIOR EXECUTIVE और मैनेजर का, अलग-अलग कट ऑफ मैं आपको बताकर भेजूंगा, ठीक है। बहुत ही बेहतरीन ये वीडियो होने वाला है। उम्मीद करता हूँ आप लोग वीडियो को लाइक करते हुए चलेंगे, सपोर्ट करते हुए ज़रूर चलेंगे। यहाँ पर मैं आपको ये भी बताऊंगा रिजल्ट आपका कब तक आ जाएगा। अगर आपका पेपर टफ था तो नॉर्मलाइजेशन कैसे होगा, कैसे आपके नंबर बढ़ेंगे। आगे बढ़ लेते, पूरी जानकारी ले लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं छोटा सा एनालिसिस करके ही यहाँ पर आपकी कट ऑफ बताऊंगा। अगर आप किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल को ऑल कर लेंगे, ताकि सभी नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल EXAMTAZ पर सभी गवर्नमेंट के लिए टाइम टू टाइम मिलता रहे। देख लेते हैं गाइस, छोटा सा एनालिसिस कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं बात करूंगा आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ एग्जीक्यूटिव की और JUNIOR MANAGER की, ठीक है गाइस। पूरी बेहतरीन जानकारी आपको देने वाला हूँ। पहले मैं यहाँ पर थोड़ा छोटा सा एनालिसिस करूँगा। पेपर का लेवल क्या रहा, मॉडरेट टू हाई आपका पेपर का लेवल रहा। टोटल एप्लीकेंट्स थे आपके 62,521, ठीक है। कैंडिडेट कितने अपीयर हुए, 50 से 60%। 50 से 60% का मतलब क्या है, अगर आप लोग 50% भी मानो तो टोटल आपके कितने कैंडिडेट यहाँ पर एग्ज़ाम में अपीयर हुए, लगभग आपके 31,000 कैंडिडेट एग्ज़ाम में अपीयर हुए। तो दोस्तों इस वजह से आपका कट ऑफ कम ही रहेगा, ठीक है। यह आप लोगों को ध्यान में रखना है। आगे बढ़ लेते हैं, पूरी जानकारी ले लेते हैं। अब मैं पहले आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि कट ऑफ क्या रहेगी आपकी। एक बार कट ऑफ देख लेते हैं, किसकी, एग्जीक्यूटिव की कट ऑफ एक बार देख लेते हैं क्या आपकी कट ऑफ जाने वाली है। तो गाइज यहाँ पर बात कर लेते हैं एग्जीक्यूटिव की कट ऑफ क्या रहेगी। कैटेगरी वाइज आपको बेहतरीन तरीके से बता देता हूँ। अगर मैं जनरल की बात करूँ, 74 टू अगर आपके 80 मार्क्स है तो दोस्तों आप लोग यहाँ पर सेफ में हो, आप मतलब सेफ जोन में हो, आपका सिलेक्शन होगा इतने नंबर पर। क्योंकि गाइज मैंने बताया आपकी अटेंडेंस काफ़ी कम थी, ठीक है। ई डब्ल्यू एस की अगर बात करें, अगर आपके 72 से 75 भी नंबर हैं, ठीक है, आप लोगों का सिलेक्शन होगा। ओबीसी की बात कर लेता हूँ, 68 से 72 नंबर, ठीक है गाइस। एससी की बात करूँ, 62 से 68 नंबर, अगर आपके इतने नंबर हैं। एसटी की बात करूँ, 58 से 62, पीडब्ल्यूडी की बात करूं 50 से 55 अगर आपके नंबर है तो गाइज आप लोग सेफ जोन में हो, आपका सिलेक्शन होगा। तो दोस्तों ये मैंने एग्जीक्यूटिव की कट ऑफ बताई है जो कि आपकी 2021 की डेडिकेटेड फ्राइटेड कॉरिडोर की ये आपकी जाने वाली है। किसकी? एग्जीक्यूटिव की। अब देख लेते हैं आपकी जूनियर मैनेजर की कट ऑफ क्या रहेगी, उसको भी एक बार देख लेते हैं क्या आपकी कट ऑफ जाएगी। तो गाइस कट ऑफ क्या जाएगी मैनेजर की वो देख लेते हैं। General, EWS, OBC category wise पूरा देख लेते हैं। अगर जनरल की बात करें, अगर आपके इतने मार्क्स हैं, ठीक है गाइस, अगर आपके 75 से 80 नंबर है, ठीक है, तो गाइस आप लोग जनरल में सेफ जोन में हो, जनरल में 75 से 80। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए लाइक करके जरूर जाना, बहुत बेहतरीन ये वीडियो है। आगे डॉक्यूमेंट के बारे में जानना चाहते हो तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, नीचे लाल कलर का बटन दबाकर। ओके, देख लेते हैं। ईडब्ल्यूएस की अगर बात करें, अगर आपके 74 से 78 भी मार्क्स है तो आपको घबराना नहीं है, आपका सिलेक्शन होगा। पेपर आपका अच्छे लेवल का आया हुआ था, ठीक है, जूनियर मैनेजर का। बात कर लेते हैं ओबीसी की, 70 से 74 मार्क्स। एससी की बात करें 65 से 70 नंबर। एसटी की बात करें 60 से 65 नंबर। पीडब्ल्यूडी की बात करें 58 से 62 नंबर। अगर आपके इतने नंबर है तो गाइज आप लोग सेफ जोन में हो, आपका सिलेक्शन होगा। अब बात कर लेते हैं आपका रिजल्ट कब आएगा, आपका रिजल्ट कब आ रहा है। तो दोस्तों आपका रिजल्ट यहाँ पर अक्टूबर के लास्ट में आपका रिजल्ट आ जाएगा। 100% आपका अक्टूबर के लास्ट में रिजल्ट आ जाएगा। नॉर्मलाइजेशन के मार्क्स आपको तब मिलेंगे अगर आपका पेपर टफ आया है। पेपर अगर टफ आया तो कमेंट करके मुझे बताना कि सर मेरा पेपर टफ था, ठीक है, आपके नंबर कितने बन रहे हैं, कैटेगरी क्या है, कौन सी डेट को आपका एग्ज़ाम हुआ था। वीडियो पसंद आए लाइक करके ज़रूर जाना, ठीक है, और नीचे लिख देना नाइस वीडियो, ठीक है। आप देखो मैं बात बता देता हूँ, अगर आपका पेपर टफ था तो गाइज आपके 7 से 8 नंबर बढ़ाए जाएंगे, जितने भी आपके रो मार्क्स होंगे। अगर आपका पेपर टफ आया है नॉर्मलाइजेशन के बाद में आपके यही नंबर बनेंगे जो मैंने आपको बताए हैं, इनमें आपके 7 से 8 नंबर ऐड हो जाएंगे अगर आपका पेपर टफ था, ठीक है। रिजल्ट के बारे में भी यहाँ पे मैंने बेहतरीन तरीके से आपको बता दिया है। कमेंट करके मुझे बताएंगे पेपर टफ था, ठीक है, अपने नंबर बताएंगे, कैटेगरी बताएंगे, एग्ज़ाम कब हुआ था, और लाइक करके जाएंगे और नीचे लिख देंगे नाइस वीडियो, ठीक है गाइस। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।